है सो एह गाइज आजके इस वीडियो में अपने इक बार करने वाले हैं वीवो स्माट फोन की बारें डोस्तों वीवो के काफी सारे यूजर्जुर्स के कॉमیک्ट आते हैं मेरे पिछले वीडियो के ऊपर उत्मुज से रहते हैं कि सर्ह वीवो के स्मार्टफोन के अंदर Android 12 का और Funtouch OS 12 का अपडेट कब तक देखने को मिलेगा और Vivo के कौँछे कौँछे स्मार्टफोन के अंदर ये दोनों ही अपडेट देखने को मिलने वाले हैं तो आज के इस वीडियो में कन्फर्म इंफर्मेशन देने वाला हूं फंटच अपडेट के बारे में और Android 12 अपडेट के बारे में तो वीडियो को आपडेट तक जरूर देखें वीडियो को पिछे लगे तो लाइक कीजिए और वीडियो ने आए तो यार चैनल को ज़रूर चे सब्सक्राइब कीजिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और यहां पर अपने बात करने वाले हैं वीडियो स्मार्टफोन की बारे में वीडियो के काफी सारे यूजस कॉमेंट करके बहुशे रहते हैं कि सर क्या हमारे स्मार्टफोन के अंदर Funtouch OS 12 का और Android 12 का अपडेट देखने को मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा तो दोस्तों यहां पर मैं कंफर्म डेट भी बताने वाला हूँ आपको और कौन से कौन से स्मार्टफोन के अंदर आपको यह अपडेट मिलेगा वही लिस्ट आपको बताने वाला हूँ तो दोस्तों यहां पर बताने वाला हूँ सबसे पहला स्मार्टफोन आता है Vivo X70 Pro Plus उसके बाद X70 Pro X70 उसके बाद Y33s उसके बाद X50e और X50e Light उसके बाद X50 Pro X50 Pro Plus और X60t Pro Plus उसके बाद Vivo V21e 5G उसके बाद X60s उसके बाद Y52 V2 5G उसके बाद Y-52 ST1 उसके बाद X60PRO और X60PRO PLUS X60T और रस्तों उसके बाद Vivo S70 विवो S70 ए और Vivo S7 उसके बाद S9 उसके बाद S9E उसके बाद Vivo V90 उसके बाद Vivo V20 Vivo V20 Pro, Vivo V20 SE, Vivo V21 5G, Vivo V21E, Vivo X 51 5G, Vivo Nex 3 S 5G, उसके بعد Y52 जी उसके बाद Y12S 2021 उसके बाद Y52S T1 उसके बाद Y20S गी उसके बाद Y70 उसके बाद Y70S उसके Y73S, Y30G, Y30, उसके बाद Y31, Y31S उसके बाद Y11S, उसके बाद Y20, Y20S, उसके बाद Y20G उसके बाद दोस्तो Y20I, उसके बाद Y12S, Y51A, Y51S और Y51 उसके बाद दोस्तों Y52S, उसके बाद Y21, S10 Pro और S10, उसके बाद Y73, उसके बाद Y72 5G, उसके बाद Y53S यह सारे Vivo के स्मार्टफोन हैं जिनके अंदर आपको ColorOS 12 का और Android 12 का अपडेट देखने को मिलेगा उसके बाद दोस्तों IQOO के अंदर भी FunTouch OS और Android 12 का अपडेट देखने को मिलने वाला हैं जो की Vivo का सब ब्रांड हैं तो दोस्तों Vivo IQOO 5 Pro 5G, उसके बाद 5 5G, उसके बाद Neo 3 5G, उसके बाद Z1X, Z1, उसके बाद Z3, उसके बाद 7 Legend, उसके बाद 207, उसके बाद Neo 5, उसके बाद U3, U1X, और उसके बाद IQOO 3 5G ये सबी IQ और जो स्मार्टफोन है WIO का सब ब्राण्ड है इन सबी स्मार्टफोन के अंदर Android 12 का और Funtouch OS 12 का अपडेट देखने को मिलेगा बात करते हैं दोस्तों इन सबी स्मार्टफोन के अंदर कब तक आपको यह अपडेट देखने को मिलेगा तो दोस्तो इसी 2021 के December से लेके आपको 2022 के December अंड तक इन सभी स्मार्टफोन के अंदर आपको ये update देखने को मिलेगा और दोस्तो कौन से स्मार्टफोन के अंदर कब update आएगा और कब update से लेटर कोई भी information आएगी तो दोस्तो इस चैनल पर आपको वीडियो मिल जाएगा तो डेफिनेटली चैनल को जरूँ से सस्क्राइब करने बाकि दोस्तो वीवो स्मार्टफॉन के लिए इस वीडियो में यही था वीडियो कुछ बेशा लगत लाइक कीजिए और वीडियो पर नहीं है तो चैनल को जरूँ से सस्क्राइब किजिए बाकि थैंक यू